मित्रों हम आपके सामने लेकर आए हैं आज बुरानपुर जिला जो मद्ध प्रतिश के जिलों का अगला अंक यहाँ पर है इस जिले के बारे में हम जानने का प्रयास करेंगे कि कौन-कौन सी चीजे जिले में फैमस है और प्रसिद्ध है जैसे यहाँ पर दिख रहा है हमें धक्कन का दरबाजा है अंतिम भी जाय असीरगण को जीतकर अकबर ने किया था नेपन अगर क्यों प्रसिद्ध है नैस्नल जान सकते हैं और यह हमारे एक्जाम के लिए चाहे वो बर्ग तीन का एक्जाम हो चाहे बर्ग दो बर्ग एक का एक्जाम हो चाहे कोई भी एक्जाम हो मद्य प्रदेश से रिलेटर जाहे MPPSC का हो कोई भी एक्जाम हो सभी एक्जाम में यह बुरानपुर जिला हमारे वीडियो को बनाते रहें तो सब्सक्राइब कराने का काम आपकी जम्मेदारी है तो चालू करते हैं सेख बुरहंदीन के नाम पर इस नगर को राजकुमार नासिर खांद्वारा 1388 में स्थापित किया गया था और तापती नदी के तर्ट परिस्तित है तापती नदी कहा से न जाती है समाप्त हो जाती है तो दोस्तों हमने देखा बुरहानपुर जिले में स्थित असीर गड़ के लिए एक दक्कन का दरवाजा कहा जाता है और इसको जीतने बिना दक्षिन भारत में प्रेवेस करना नामूंकिन कहा जाता है 16211 में अकवर ने अपनी अंतिम विजय में असीर गड़ को जीत लिया था और सहजा की प्रेमिका मुम्ताज बेगम की कबर असीर गड़ में है यह ऐसा हम मानते नहीं है ऐसा है ही बुरहानपुर सिक धर्म का पवित्रिस्तल है प्रतम गुरु नानक दे और अंतिम गुरु गोविन्द सिह यहाँ पर पधारे हुए थे क्यों फैमस कहा जाता है यहाँ पर इसलिए फैमस कहा जाता है दोस्तों क्योंकि बुरहानपुर जो है जिला जो है यहाँ पर धर्म का पवित्रिस्तल कौन से धर्म का है सिक धर्म का है और गुरु नानक दे और अंतिम गुरु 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 गुविन सी जी यहाँ पर आये हुए थे बुर्हारपुन जिले नेपनगर में नेशनल लूज प्रिंट का पेपर मिल है अकवारी कागज का कार खाना यहाँ पर है बुर्हानपुर के आहु खाना में मुम्ताज महल की म्रत्यु हुई थी यह सबसे इंपोर् ले कब्र कहाँ पर बनाई गई थी तो कोशन कई बार पूछा गया है तो बुरानपुर इस में सबसे सटी का अंसर आता है आगरा कब्र को बाद में ले जाकर यहाँ पर TOP महल का निर्माण करवाया था बुरानपुर को बुनकरों का सहर कहा जाता है दोस्तों हम देखते हैं इसमें आगे चित्र के अनुसार समझने का प्रयास करते हैं प्रदेश की प्रथम चांदनी ताब बिद्दुद गरे नेपा नगर में है और नेपा नगर में हमारा एंड पेपर मिल जो की अकवारी कागज का कारखाना इस्थापित है ये दो चीज हमको यहाँ पे और याद रखना होगा नेपा नगर में एक और चीज है देश का सबसे नेशनल ये तो हमने अभी आपको बता दिया असीरगड असीरगड के किले को दक्षण का प्रवेश द्वार कहा जाता है और अकवर ने अपनी अंतिम विजय 1601 इस्थी में असीरगड के ले को जितकर प्राप्त की थी सहाजा की रानी मुम्ताज की म्रत्व यहीं पर हुई थी सहाजा की रानी और खुनी भंडारा बुरानपुर की मुगल काले जन्द प्रदाय वेवस्ता थ मुम्ताज की कबर यहां पर थी लोधीपुरा यहां दर्गाह यह हकीमी इस्थित है लोधीपुरा नामकिस्थान पर यहां दर्गाह यह हकीमी इस्थित है दर्गाह बहुरा संप्रदाय का प्रिसिद धार्मिक क्रेंदर है प्रदेश का एक मात्र यूनानी चिकिस्सा मुह विद्दाले बुरानपूर है राजा की छत्री मुगल सासक औरंग जेव ने बुरानपूर के निकट राजा जैसी की छत्री का निर्मार करवाया था इसमें आगे और जानते हैं दोस्तों 1614 1614 इस्वी में इंग्लेंड के समराट जेम्स प्रथम ने राजदूत सर टॉमस रो को मुगल समराट जहागीर के दरवार में भेजा सर टॉमस रो ने दरवार में जाने से पूर्व बुरानपूर के सहजादे परवेच से भैट की थी 15 अगस 2003 को बुरानपूर जिले का गटन खंडवा जिले को विवाजित करकर किया गया था ये बात भी हमको याद रखनी चाहिए कि कभी कभी पूछ लेता है कि कब इसको अलग किया गया बुरानपूर जिले किस से अलग हुआ खंडवा से अलग हुआ है 15 अगस 2003 को अलग बुरानपूर तापति नदी के तट परिस्तित है बुरानपूर जिला गांजा उत्पादक जिला है सबसे इंपोर्टेंट बात है कि बुरानपूर गांजा उत्पादक जिला भी कहा जाता है क्योंकि खंडवा भी गांजा उत्पादक जिला माना जाता है महाविद्याला यूनानी चिकिस्था महाविद्याला यहाँ पर इसती थे दोस्तों दूसरा आयरुवैदिक महाविद्याला यहाँ पर है ताब विद्दुत चांदनी ताब विद्दुत के अंदर यहाँ पर है सारवजनिक उपकरम में हम देखें तो बुरानपूर तापती नासिर खान आदिल साह की मजार है राजा की छत्री है खोनी भंडारा प्रसिद एस्था एस्थालिहा पर है एक्छा देवी का मंदिर बुरानपूर से 23 किलोमीटर दूर एदलाबाद मार्ग पर एक्छा देवी का मंदिर इस्थित है ऐसा माना जाता है कि मराठा सरदारों ने एक्छाओं की पूर्ती करने वाली देवी एक्छा से साम मानने ताली थी कि यदि उसे पुत्र की प्राप्ति होती है तो एक्छा देवी का एक मंदिर और खुआ बनवाया जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर हम सबसे बड़ी बात ये दोनों चीज देख रहे हैं कि यहाँ मंदिर भी है और यहाँ मस्जिद भी है तो यह बहुत बड़ी बात है हिंदू और मुस्लिम दोनों की भाईचारे के लिए इस जिले में बहुत अच्छी बात देखी जाती है खोनी बंडारा सुद्ध जल प्रदाय करने की द्रस्टी से मुगल सासकों ने जल प्रदाय प् स्तापित करवाया गया था इस इसमारक के बीचों बीच अस्ट कोणी यह इस नानकुंड है अस्ट कोणी इस नानकुंड कहा पर है यह पूछा जाए आपसे तो फारुकी के लिए के अंदर है और यह किस ने बनवाया था साही हमाम ने बनवाया था यह इस नानकुंड भी खुनी बंडारी की जल आपूरती प्रणाली से जुड़ा हुआ है, तो दोस्तों हमने आज बुरानपुर जिले के बारे में बहुत अच्छी जानकारी प्राप्त की, और ऐसी ही नई जानकारी आपके साथ सेर करते रहेंगे, दोस्तों चैनल को लाइक करें, सेर करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को सब्सक्राइब कराएं, धन्यवाद और अन्त में आपके अंदर बैठे परमात्मा को प्रणाम करता हूँ, मेरा प्रणाम स्विकार करें, बहुत बहुत धन्यवाद.